स्टूडेंट, आज हम पढ़ेंगे फ्रांस के राष्ट्रपति की शक्तियाँ और कार्य। जैसा कि हमने देखा कि पाँचवें गणतंत्र में राष्ट्रपति को वास्तविक राष्ट्रीय नेता की स्थिति है, वो प्रदान की गई। अब राष्ट्रपति पद की शक्तियाँ और उनके कार्य बहुमुखी हैं, उनका अध्ययन हम विभिन्न पॉइंटों के अंदर कर सकते हैं। तो वो पॉइंट्स हैं, पहला है कार्यपालिका शक्तियाँ। कार्यपालिका शक्तियों का अर्थ है कि पंचम गणतंत्र के संविधान की धारा आठ के अनुसार प्रधानमंत्री की नियुक्ति और मंत्रिमंडल के निर्माण का एकमात्र अधिकार राष्ट्रपति को है। वो प्रधानमंत्री को भी नियुक्त कर सकता है और मंत्रिमंडल को भी। प्रधानमंत्री के लिए यह आवश्यक नहीं कि वह अपनी नियुक्ति के पश्चात राष्ट्रीय सभा का विश्वास प्राप्त करे। जैसे हमारे यहाँ पे जो प्रधानमंत्री बनते हैं, उन्हें संसद के अंदर अपना विश्वास मत प्राप्त करना होता है। फ्रांस में जिसे राष्ट्रपति प्रधानमंत्री बना देंगे तो प्रधानमंत्री को विश्वास मत प्राप्त करना जरूरी नहीं है और मंत्रिमंडल के लिए संसद का सदस्य होना भी आवश्यक नहीं है। जैसे अमेरिका में राष्ट्रपति किसी को भी मंत्री बना सकते हैं, उसी प्रकार से फ्रांस के अंदर राष्ट्रपति किसी को भी मंत्री बना सकते हैं। राष्ट्रपति प्रधानमंत्री के चयन में समय को स्वतंत्र पाते हैं। राष्ट्रपति न केवल प्रधानमंत्री के चयन वरन उन्हें पद से हटाने का अधिकार भी रखते हैं। संविधान के अनुच्छेद नौ के अनुसार राष्ट्रपति मंत्रिमंडल की बैठकों का सभापतित्व भी करते हैं, वो उनका मतलब बैठकों की अध्यक्षता भी करते हैं। इस प्रकार मंत्रिमंडल की कार्यवाही पर राष्ट्रपति का पूर्ण नियंत्रण है। राष्ट्रपति की कार्यपालिका शक्तियाँ हैं, इसके अंदर राष्ट्रपति है वो स्वतंत्र हैं। जैसा कि हमने देखा कि जो अमेरिका के राष्ट्रपति हैं उनकी शक्तियाँ फिर भी सीमित हैं, उन्हें मंत्रिमंडल की जो भी नियुक्तियाँ करते हैं उसके लिए सीनेट का अनुसमर्थन लेना होता है। लेकिन फ्रांस के राष्ट्रपति को मंत्रिमंडल और प्रधानमंत्री की नियुक्ति के लिए किसी प्रकार के अनुसमर्थन की आवश्यकता नहीं है। दूसरा है विधायी शक्तियाँ। विधायी शक्तियों को हम निम्न पॉइंटों में देख सकते हैं, जैसे संदेश भेजना। तो अनुच्छेद उनतीस ट्वेंटी नाइन में कहा गया है कि प्रधानमंत्री या राष्ट्रीय सभा के बहुमत सदस्यों की प्रार्थना पर राष्ट्रपति विशेष कार्यक्रम सहित संसद का अधिवेशन आमंत्रित करेगा। तो राष्ट्रपति को संसद का अधिवेशन आमंत्रित करने की स्वतंत्रता है और संदेश भेजने में है कि संसद के दोनों सदनों को राष्ट्रपति संदेश भेज सकते हैं और विधेयक को पुनर्विचार के लिए लौटाना तो फ्रांस के अंदर ये टाइम पीरियड पंद्रह दिन का है। संविधान की धारा दस में कहा गया है कि संसद में पारित होने पर विधेयक राष्ट्रपति के पास भेजा जाएगा। यदि राष्ट्रपति पंद्रह दिन के भीतर उसे कानून घोषित करेगा, इस अवधि में वे विधेयक को संसद में पुनर्विचार के लिए भी लौटा सकता है। इस पर संसद अनिवार्यतः विचार करेगी। राष्ट्रपति के पास विधेयक आता है तो उसके पास पंद्रह दिन का टाइम पीरियड है कि वो उसे स्वीकार करे, अस्वीकार करे या फिर पुनर्विचार के लिए लौटा दे। एक है विधेयक को सीधे जनमत संग्रह के लिए भेजना। राष्ट्रपति की ये महत्वपूर्ण शक्ति है कि वह किसी विधेयक को जनमत संग्रह के लिए भेज सकता है। इसके आधार पर राष्ट्रपति जनता की सहमति से अपनी इच्छा अनुसार कानून बना सकता है। राष्ट्रपति किसी टॉपिक पे कानून बनाना चाहता है, लेकिन संसद के साथ उसके विचार नहीं मिलते तो वो जन, सीधा जनता के सामने उस विधेयक को, कानून के प्रारूप को रख सकता है और जनता की सहमति से वो कानून का रूप ले लेगा। सबसे पावरफुल शक्ति है राष्ट्रीय सभा को भंग करने की शक्ति। संविधान की धारा बारह के अनुसार गणतंत्र का राष्ट्रपति, प्रधानमंत्री, संसद के दोनों सदनों के सभापति से परामर्श के बाद राष्ट्रीय सभा को भंग कर सकता है। यहाँ ध्यान देना है कि उसे प्रधानमंत्री या सभापतियों से सहमति नहीं लेनी है, सिर्फ उन्हें सूचित करना है कि मैं संसद को भंग करूँगा और वो अपनी इच्छा के अनुसार संसद को भंग कर सकता है। इसके अंदर उस पर दो प्रतिबंध भी हैं। यदि राष्ट्रीय सभा के पुनर्विचार के बाद एक पुनर्निर्वाचन के बाद एक वर्ष के भीतर राष्ट्रपति उन्हें पुनः भंग नहीं कर सकता। मतलब जैसे अभी आज राष्ट्रपति ने संसद को भंग कर दिया, फिर नई संसद के लिए चुनाव हुए, तो जब नई संसद कार्य शुरू करेगी तो एक वर्ष तक उसे भंग नहीं कर सकेंगे, एक वर्ष के बाद भंग कर पाएँगे। और दूसरा है आपातकाल अगर लगा हो, आपातकाल के दौरान भी संसद को भंग नहीं किया जाएगा। ये थी राष्ट्रपति की विधायी शक्तियाँ। अब हम देखते हैं नियुक्ति संबंधी शक्तियाँ।
संविधान की धारा तेरह में कहा गया है कि राष्ट्रपति मंत्रिपरिषद की बैठकों में राज्य के काउंसिल, ग्रैंड चांसलर, प्रोटेक्ट समुद्र पार क्षेत्र में सरकार के प्रतिनिधि, राजदूतों, विश्वविद्यालयों के कुलपतियों आदि की नियुक्ति करेगा। और मंत्रिपरिषद की नियुक्ति और कार्य संचालन पर राष्ट्रपति का नियंत्रण है। इसीलिए राष्ट्रपति इन नियुक्तियों में बहुत पावरफुल शक्ति रखता है। उसे अमेरिका के राष्ट्रपति की भांति अनुसमर्थन या पुष्टि की आवश्यकता नहीं है। विदेशिक संबंधों के संचालन की शक्ति। तो पाँचवें गणतंत्र के संविधान में विदेशिक संबंधों के संचालन की जो व्यापक शक्ति है, वो राष्ट्रपति को दी गई है। धारा तिरपन में कहा गया है कि शांति संधि, व्यापारिक संधि, अंतर्राष्ट्रीय संगठन संबंधी संधि, राज्य क्षेत्रों के हस्तांतरण या समर्पण आदि से संबंधित संधियों की स्वीकृति संसद के द्वारा होनी चाहिए। लेकिन संविधान की इस धारा से व्यवहार में राष्ट्रपति का प्रभाव क्षेत्र है वो कम नहीं हुआ है, वरन उसे विशेष स्थिति मिली है। न्यायिक शक्तियाँ। न्यायिक शक्तियों का उल्लेख संविधान की धारा चौसठ, सिक्सटी फोर। धारा चौसठ में क्या कहा गया है? राष्ट्रपति न्यायिक स्वतंत्रता का रक्षक है। राष्ट्रपति ही न्यायपालिका की उच्च परिषद, उसका नाम है संवैधानिक परिषद, का सभापतित्व करता है। वहाँ पे न्यायिक क्षेत्र के लिए विभिन्न परिषदें हैं, तो जो संवैधानिक परिषद है उसका अध्यक्ष कौन है? राष्ट्रपति। और इस परिषद में नौ सदस्य होंगे। संवैधानिक परिषद के जो नौ सदस्य हैं वो हर तीन वर्ष के बाद एक तिहाई सदस्य हैं निर्वाचित होते हैं। राष्ट्रपति के द्वारा सभी न्यायिक नियुक्तियाँ उच्च न्यायिक परिषद की मंत्रणा के आधार पर की जाती है। अनुच्छेद सत्रह के अनुसार राष्ट्रपति को क्षमादान का अधिकार भी मिला हुआ है। जो क्षमादान का अधिकार भी वो उच्च न्यायिक परिषद के परामर्श से ही करेगा। अब है संकटकालीन शक्तियाँ। संविधान की धारा 16 में कहा गया है कि यदि गणतंत्र की संस्था को गंभीर और तात्कालीन कारण उत्पन्न हो जाए अथवा राष्ट्र की स्वतंत्रता, क्षेत्र की अखंडता, अंतर्राष्ट्रीय दायित्वों की क्रियान्विति खतरे में पड़ जाए और यदि संविधान द्वारा नियुक्त सार्वजनिक अधिकारियों के कार्य संचालन में बाधा पहुँचती हो तो राष्ट्रपति उन परिस्थितियों के समाधान हेतु आवश्यक कार्रवाई कर सकता है। संविधान कहता है कि राष्ट्रपति एक संदेश के द्वारा राष्ट्र को उन संकटकालीन परिस्थितियों के बारे में बताएगा। संकट काल की घोषणा के साथ ही संसद का अधिवेशन है, वह स्वतः ही आरंभ हो जाएगा। संकट काल में राष्ट्रीय सभा भंग नहीं होगी, ना ही संसद की बैठक है वो स्थगित हो सकेगी। राष्ट्रपति की कार्यवाही का एक ही उद्देश्य होगा, यथासंभव कम से कम समय में सामान्य स्थिति को बनाना। संकटकालीन एम ए सॉरी फ्रांस के राष्ट्रपति को आपातकाल की घोषणा की जो शक्ति है वो प्रदान की गई है। उस दौरान वहाँ की जो संसद है वो भंग नहीं होगी और उसका अधिवेशन है वो भी कंटिन्यू चलता रहेगा। तो इस तरह हमने आज फ्रांस के राष्ट्रपति की शक्तियाँ देखी, जो उनको विश्व से यूनिक बनाती हैं वो दो शक्तियाँ हैं। एक है किसी भी विधेयक को जनमत संग्रह के लिए भेजना और दूसरा है राष्ट्रीय सभा को भंग करने की शक्ति। धन्यवाद।